Morphological identification of model arthropod. इस मॉड्यूल के अंदर जो मॉडल आर्थ्रोपोड हमने सेलेक्ट किया है वो स्पाइडर्स हैं। स्पाइडर क्या है? स्पाइडर बेसिकली एक आर्थ्रोपोड है जो अरेक्निड है। ये क्लास अरेक्निडा से बिलोंग करती है। स्पाइडर्स जो है इनमें और इंसेक्ट्स के अंदर डिफरेंस क्या है कि जो इंसेक्ट्स हैं इनके बॉडी के तीन पार्ट्स होते हैं, हेड, थॉरेक्स और एब्डोमेन, जबकि स्पाइडर्स के बॉडी के दो पार्ट्स होते हैं, सेफेलोथोरेक्स और एब्डोमेन। उसके अलावा जो इंसेक्ट्स हैं इनके अंदर थ्री पेयर्स ऑफ लेग्स होते हैं, जबकि जो स्पाइडर्स हैं इनके अंदर फोर पेयर्स ऑफ लेग्स हैं। स्पाइडर्स टेक्सोनॉमिकली बहुत इंपॉर्टेंट एनिमल हैं और उसके साथ साथ इनकी जो इम्पोर्टेंस है वो अगर हम एग्रीकल्चर सेक्टर के हवाले से बात करें तो बहुत ज़्यादा है। फॉर एग्जांपल जो स्पाइडर्स हैं ये नेचुरल प्रीडेटर्स हैं और इनके बारे में ये ख्याल किया जाता है कि spiders are one of the most abundant natural predators in agro ecosystem all over the world. अगर हम वर्ल्ड स्पाइडर कैटलॉग को देखें तो उसके अंदर मोर देन 46,000 स्पीशीज़ का जिक्र है। इसका मतलब ये है कि इनके अंदर बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी मौजूद है, इनकी स्पीशीज़ की तादाद बहुत ज़्यादा है। स्पाइडर्स जो है एनिमल किंगडम के अंदर डाइवर्सिटी के हिसाब से सेवन्थ नंबर पर आते हैं। स्पाइडर्स तकरीबन हर कॉन्टिनेंट के अंदर मौजूद हैं। ये एक्सीलेंट प्रीडेटर्स हैं। अगर हम स्पाइडर्स की मुख्तलिफ टाइप्स की बात करें तो कुछ स्पाइडर्स ऐसे हैं जिनको हम ऑर्ब वेब स्पाइडर्स कहते हैं। ऑर्ब वेब स्पाइडर्स ऐसे स्पाइडर्स हैं जो कि अपने प्रे को कैप्चर करने के लिए अपने वेब का इस्तेमाल करते हैं, जबकि बहुत सारे स्पाइडर्स एक्टिव हंटर्स होते हैं। जो वेब बिल्डर स्पाइडर्स हैं ये अपने वेब के अंदर इंतज़ार करते हैं अपने प्रे का, जब वो उनके वेब के अंदर किसी तरीके से फंस जाता है फिर ये उसका शिकार करते हैं। लेकिन जो एक्टिव हंटर्स होते हैं they actively chase their prey, ये अपने प्रे का पीछा करते हैं और उसको पकड़ते हैं। इसी वजह से जो है इनको एक्टिव हंटर्स कहा जाता है। स्पाइडर्स के मुतालिक।
ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो स्पाइडर्स हैं they can survive without food for several months. उसकी वजह क्या है कि फील्ड के अंदर हर वक्त प्रे की अवेलेबिलिटी नहीं होती और एक अच्छा प्रीडेटर वो होता है जब प्रे की अवेलेबिलिटी हो तो मैक्सिमम शिकार करे और जब प्रीडेटर को उसका जो प्रे है वो ना मिल सके तो वो बगैर प्रे के भी सर्वाइव करने की सलाहियत रखता हो। जब फील्ड के अंदर प्रे की तादाद बहुत कम रह जाती है तो जो स्पाइडर्स हैं ये अपना मेटाबॉलिक रेट कम कर लेते हैं, जिसकी वजह से इनकी एनर्जी की डिमांड कम हो जाती है और इस तरीके से ये एक लंबे अरसे तक बगैर कुछ खाए पिए सर्वाइव कर सकते हैं। उसके अलावा इनके अंदर प्रे स्विचिंग एबिलिटी मौजूद है। एक जो प्रीडेटर है उसके अंदर ये क्वालिटी होनी चाहिए कि अगर उसका जो प्रेफर्ड प्रे है जिसको वो पसंद करता है अगर फील्ड के अंदर मौजूद है तो उसके ऊपर फीड करे, लेकिन अगर उसका जो प्रेफर्ड प्रे है, उसकी जो प्रेफर्ड फीड है वो फील्ड के अंदर अवेलेबल नहीं है तो वो फिर जो भी फील्ड के अंदर अवेलेबल ऑप्शंस हैं उनको इस्तेमाल करे ताकि वो सर्वाइव करता रहे। अगर वो ऐसा नहीं करेगा तो अल्टीमेटली उसका अपना सर्वाइवल खतरे में पड़ जाएगा। इसके अलावा हमने देखा कि जो स्पाइडर्स हैं इनके अंदर फोर पेयर्स ऑफ लेग्स हैं। ये कहा जाता है कि इनके अंदर सिक्स पेयर्स ऑफ लेग्स थे, इनमें से एक पेयर चैलिसरा के अंदर कन्वर्ट हो गया, एक पेयर पेडिपेल्प के अंदर कन्वर्ट हो गया और अब चार फंक्शनल पेयर्स ऑफ लेग्स इनके अंदर मौजूद हैं। उसके अलावा इनके बॉडी के अंदर जैसे कि इंसेक्ट्स के अंदर थ्री बॉडी पार्ट्स होते हैं, हेड, थॉरेक्स और एब्डोमेन। इनके अंदर हेड और जो थॉरेक्स का पार्ट है ये दोनों फ्यूज कर जाते हैं और उससे जो स्ट्रक्चर बनता है उसको हम सेफेलोथॉरेक्स कहते हैं। तो इनके अंदर तीन की बजाय दो बॉडी पार्ट्स हैं, एक इनका सेफेलोथॉरेक्स है और दूसरा जो इनका बॉडी पार्ट है वो एब्डोमेन है। जैसे कि इंसेक्ट्स के अंदर एंटीना मौजूद होते हैं, स्पाइडर्स के अंदर एंटीना मौजूद नहीं होते। तो ये वो क्वालिटीज़ हैं जो कि एक अरेक्निड को, एक स्पाइडर्स को इंसेक्ट से डिफ्रेंशिएट करती हैं कि इनके बॉडी पार्ट्स के अंदर डिफरेंस है। इंसेक्ट्स के अंदर थ्री बॉडी पार्ट्स हैं, इनके अंदर टू बॉडी पार्ट्स हैं। फिर इंसेक्ट्स के अंदर एंटीना मौजूद होता है, इनके अंदर एंटीना मौजूद नहीं होता। इंसेक्ट्स के अंदर थ्री पेयर्स ऑफ लेग्स हैं, जबकि इनके अंदर थ्री की बजाय फोर पेयर्स ऑफ लेग मौजूद हैं। इसके अलावा ये एक एक्सीलेंट प्रीडेटर्स का ग्रुप है, इसके अंदर बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है, मोर देन 46,000 स्पीशीज़ इसके अंदर अवेलेबल हैं और इसके अंदर बहुत ज़्यादा वैरायटी है। ये फील्ड के अंदर जो प्रे है उसको बढ़ने से रोकते हैं, इस वजह से ये बायोलॉजिकल कंट्रोल के हवाले से इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि ये पेस्ट सप्रेशन करते हैं जो कि एग्रीकल्चर फार्मर्स के लिए एक अहम बात है।